Hello guys, this is Nirmaan Cheete, welcome to Chetaah tutorial. इस वीडियो में हम Industrial sector के बारे में बात करने वाले हैं कि इंडिपेंडेंस के टाइम पर Industrial sector की कंडीशन क्या थी। अब अगर हमें Industrial sector की कंडीशन के बारे में समझना है तो पहले भारत की Industrial sector के बारे में जानना पड़ेगा। तो ब्रिटिशर्स के आने से पहले इंडिया में हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज़ मिला करती थी। बेसिकली हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज़ उन्हें बोलते हैं जहाँ पर ज़्यादातर मशीन्स नहीं होती, अधिकतर सब कुछ हाथों से बनाया जाता है। और ये हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज़ भी इतने छोटे लेवल पे थी कि मतलब सब कुछ एक छोटे से कमरे में हुआ करता था और लेबर भी घर के लोग हुआ करते थे। जैसे कि आप मेरे राइट हैंड साइड में एक इमेज देख पा रहे होंगे कि एक छोटा सा कमरा है जिसमें प्रोडक्शन हो रही है और लेबर भी घर के लोग ही हैं। तो इसी तरीके की हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज़ इंडिया में हुआ करती थी और ये चादर, पेंटिंग, पोइट्री और भी बहुत कुछ हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज़ बनाया करती थी। वो सब कुछ मैं आपको इमेजेस के थ्रू इसी वीडियो में दिखाने वाला हूँ अभी। अगर अब हम हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज़ की बात कर ही रहे हैं तो हम कैसे भूल सकते हैं कि ऐसे महान व्यक्तित्व वाले इंसान को जिसने इंडिया की हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज़ को बिल्कुल बदल के रख दिया, जिनके योगदान को बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है। तो तालियों की गड़गड़ाहट के साथ स्वागत कीजिए the one and only one अपने। तो ये है हमारे मजनू भाई। कौन नहीं जानता इन महान हस्ती को जिन्होंने पेंटिंग की दुनिया में इतना कुछ किया है। तो ज़रा इनकी कलाकृतियाँ मतलब पेंटिंग्स को देखते हैं। जैसे इस साइड में घोड़े के ऊपर घोड़ा है, अ, शायद नहीं, नहीं ऐसा नहीं, चलिए कोई बात नहीं, हमारे साथ मजनू भाई और रहीम चाचा जुड़ चुके हैं। तो मजनू भाई से पूछ लेते हैं। तो मजनू भाई, आप पेंटिंग किस तरीके से बनाते हैं? जैसे पेंटिंग करना तो इमेजिनेशन का काम है।
फालतू पेंटर बनाते होंगे, मैं तो डायरेक्ट बनाता हूँ, आंखों देखा। इंग्लिश में बोले तो लाइव पेंटिंग।
अबे साले।
रहीम चाचा, आप ये कैसे शब्दों का यूज कर रहे हैं? आपको नहीं पता ये एजुकेशनल चैनल है, सामने देख रहे बच्चों को गाली का ए तक नहीं पता।
माफ करना, मैं गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ।
बहुत लकी है तू, जिस दिन मैं ब्रश उठाता हूँ गन नहीं उठाता, वरना गया था आज तू।
मजनू भाई आप गर्म क्यों हो रहे हैं? आप बताएं, आपने इस पेंटिंग में बनाया क्या? हमें भी थोड़ा एक्सप्लेन करें।
मेरी उस पेंटिंग में वो लड़के को देख रहे हो?
हम्म? कहाँ है लड़का? मेरे को तो कोई लड़का नहीं दिख रहा।
अरे वही जो बॉनेट के ऊपर बैठा है।
हम्म? कौन सा बोनट? एक मिनट। हम्म? कहाँ है बोनट? यहाँ तो कोई बोनट नहीं है।
लड़के के नीचे है।
अबे साले, माफ करना, मैं गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ।
माफ़ी चाहूँगा, हमारा सिग्नल मजनू भाई और रहीम चाचा से टूट चुका है, तो चलिए छोड़िए। अब बात करते हैं, अगर आप सोचते हैं कि इंडिया में इस तरीके की हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज़ मिला करती थी तो आप बिल्कुल गलत हैं। इस बार शायद पहली बार रियलिटी बेटर होने वाली है एक्सपेक्टेशन से। तो चलिए देखते हैं रियलिटी में किस तरीके से था। तो कुछ इस तरीके की हैंडीक्राफ्ट आइटम्स इंडिया में मिला करती थी। आप देख सकते हैं कितनी सुंदर सुंदर हैंडीक्राफ्ट आइटम्स हैं। अब आपके दिमाग में एक सवाल आ रहा होगा कि आज ये कहाँ गई, ब्रिटिशर्स ने इनके साथ क्या किया। अगर बात करते हैं हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज़ की, जो ब्रिटिशर्स के आने से पहले या ब्रिटिशर्स के टाइम पर हुआ करती थी वे कहाँ गई। तो ब्रिटिशर्स ने इंडिया में आके क्या किया, सिस्टमेटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन। तो जैसे ही मैं इस वर्ड का नाम लेता हूँ सिस्टमेटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन, आपके मन में तीन सवाल उठते होंगे। What is systematic deindustrialisation, ये सिस्टमेटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन है क्या, motive behind to do it, ये सिस्टमेटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन ब्रिटिशर्स ने क्यों किया, इसके पीछे कारण क्या था, और हाउ, और इन्होंने सिस्टमेटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन क्या कैसे किया। तो चलिए पहले समझते हैं what is systematic deindustrialisation, कि सिस्टमेटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन था क्या। तो ये एक तरीका है पुरानी इंडस्ट्रीज़ को हटाकर नई इंडस्ट्रीज़ का सेटअप करना। तो ब्रिटिशर्स ने क्या किया, हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज़ को डिस्ट्रॉय किया, मतलब फिजिकली तोड़ फोड़ नहीं की, कुछ तरीके अपनाए जिससे हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज़ क्या हो गई, हमारी ख़त्म होने लगी। वही हम पढ़ने वाले हैं अभी थोड़ी देर में। और मजबूरन वश लोगों को किस तरह शिफ्ट होना पड़ा, मशीन मेड इंडस्ट्रीज़ पे। सारे लोग नहीं शिफ्ट हुए, कुछ लोगों ने काम बंद कर दिया और कुछ लोग शिफ्ट भी हो गए। जहाँ प्रोडक्ट हाथों की जगह किससे तैयार किया जाता है, मशीन से। तो इसी तरह इंडिया में क्या किया गया, सिस्टमेटिक इंडस्ट्रियलाइजेशन, या फिर इसी वर्ड को हम क्या, इसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, सिस्टमेटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन। अब आप सोच रहे होंगे कि पुरानी इंडस्ट्रीज हट रही हैं और नई इंडस्ट्रीज आ रही हैं, ये तो डेवलपमेंट है Industrial sector में। आपकी बात बिल्कुल सही है, ये डेवलपमेंट है, लेकिन जो इसके पीछे करने का कारण था और तरीका था ब्रिटिशर्स का, वो गलत था। तो वो हम समझते हैं जो ब्रिटिशर्स ने सिस्टमेटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन कर रहे थे उसके पीछे का मोटिव क्या था। तो इसको समझने के लिए मैं आपको एक वीडियो दिखाने वाला हूँ छोटी सी, और उसके बाद हम उस मोटिव को इस वीडियो वाले एग्जाम्पल के थ्रू समझने वाले हैं। चलिए देखते
Hey, there we go. Three, two,
Daddy, Daddy! Daddy, where's Mommy?
जैसे भी, भी आपने वीडियो में देखा कि उस लड़की ने क्या किया, बदमाश लड़की ने एक लड़का और लड़की जिनकी शादी होने वाली थी उनके बीच में कन्फ्यूज़न क्रिएट कर दिया। अब उस कन्फ्यूज़न को सॉल्व करने में टाइम लगेगा, तो ब्रिटिशर्स ने भी हमारे साथ यही किया, जिन्होंने एक प्रोसेस अपनाया सिस्टमेटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन, उसके होने में टाइम लगेगा ना, और उन्होंने उसी टाइम का फ़ायदा उठाया। उस बीच इंडिया की जो प्रोडक्शन लेवल थी वो लो हो गई। उन्होंने क्या किया, अपने जो देश के गुड्स थे ब्रिटिश गुड्स, उनको इंडिया में लेके आए और उनको इंडिया में सप्लाई किया। इस तरीके से अपने ब्रिटिश गुड्स, गुड्स की मार्केट इंडिया में एक्सपेंड की, और ये उनका मोटिव था सिस्टमेटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन करने का। अब आपके मन में सवाल होगा कि किया कैसे, तो चलिए वो समझते हैं उन्होंने सिस्टमेटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन इंडिया में कैसे किया।
तो सबसे पहले उन्होंने हमारी हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज़ को डीके करना शुरू किया, ख़राब करना शुरू किया। अब आपके मन में सवाल होगा कि ये किया कैसे, तो वो समझने वाले हैं, थोड़ा सब्र रखिए, वो इसी वीडियो में समझेंगे नेक्स्ट स्लाइड्स के थ्रू, क्योंकि इंपॉर्टेंट टॉपिक है और कई बार फोर या फिर सिक्स मार्क्स में पूछ लिया जाता है। तो इसको, और ये एक अपना खुद ही सेपरेट क्वेश्चन बनता है, how Britishers able to decay handicraft industries of India. तो इसलिए इसको अलग से समझने वाले हैं क्योंकि इसमें फाइव पॉइंट्स हैं। सेकेंड पॉइंट आता है slow growth of modern industries. तो ब्रिटिशर्स ने क्या किया, ब्रिटिशर्स ने कभी कुछ <laughs> दिक्कत यह है कि किया ही नहीं, उन्होंने कभी भी किसी भी व्यापारी की मदद नहीं की, जो भी इंडस्ट्रियलिस्ट सेटअप करना चाहता है उसकी कभी भी कोई मदद नहीं की, इसलिए उसमें लोगों का रुझान या फिर ध्यान कम रहा और मॉडर्न इंडस्ट्रीज़ की ग्रोथ कैसी रही, बहुत ज़्यादा स्लो। थर्ड पॉइंट आता है लूप साइडेड इंफ्रास्ट्रक्चर। अब ये बहुत बड़ी दिक्कत थी इंडिया इकोनॉमी की उस टाइम कि क्या था, कोई भी एक ऐसी फैक्ट्री नहीं थी जो कैपिटल गुड्स बना रही हो। कैपिटल गुड्स मतलब मशीन बना रही हो जो कि इंडस्ट्रीज़ में यूज़ हो। मान लीजिए मैं एक एग्जांपल देने से समझाना चाहूँगा। अब लेस है, अब जो लेस की फैक्ट्री है उसमें मशीन्स होती है ना जिससे लेस बनते हैं, तो वो जो मशीन थी ना इंडिया में वो कभी बनी नहीं, वो हमेशा बाहर से क्या करानी पड़ती थी, इंपोर्ट इंपोर्ट करानी पड़ती थी, और ये सबसे बड़ी दिक्कत थी। इन्हीं वजहों से सिस्टमेटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन में बहुत ज़्यादा टाइम लगा और ब्रिटिशर्स ने उस टाइम का फ़ायदा उठाया। वो मैं बता चुका हूँ कि उन्होंने उस टाइम क्या किया। तो अब समझते हैं कि उन्होंने हमारी हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज़ को किस तरीके से डिके किया। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं आपके सामने, अब इसको ब्रीफली समझेंगे इस एक एक पॉइंट को एक्सप्लेन एक्सप्लेनेशन के साथ। क्यों? क्योंकि फोर मार्क्स में या फिर सिक्स मार्क्स में कई बार पूछ लिया जाता है और जब अच्छे से समझा हुआ होगा तो तभी लिख पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला रीज़न समझते हैं हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज़ के डिके होने का, डिस्क्रिमिनेटरी टैरिफ पॉलिसी। अब आपको हेडिंग से क्या समझ में आ रहा है, डिस्क्रिमिनेटरी। डिस्क्रिमिनेटरी मतलब भेदभाव, टैरिफ पॉलिसीज मतलब जब हम किसी भी सामान को एक्सपोर्ट या फिर इंपोर्ट करते हैं तो हमें कुछ टैरिफ्स पे करने पड़ते हैं। तो डिस्क्रिमिनेटरी टैरिफ पॉलिसी पूरी की पूरी हेडिंग क्या है, टैरिफ पॉलिसीज में भेदभाव। तो देखते हैं, सबसे पहला पॉइंट रीड करते हैं क्या लिखा हुआ है। It allowed duty free export of raw materials from India to Britain. तो पहले पॉइंट में यही एक्सप्लेन कर रखा है कि अगर आप किसी भी रॉ मटेरियल को इंडिया से ब्रिटेन भेज रहे हो तो आपको कोई टैरिफ पे करने की ज़रूरत नहीं है, वो सब कुछ फ्री है। Second point, it allowed duty free export of sorry import of British industrial product from Britain to India. अब आप कोई भी फिनिश गुड्स जो ब्रिटेन में मंगाता बनाता इंडिया मंगा रहे हो, आपको उस पर भी कोई टैरिफ पे करने की ज़रूरत नहीं है। थर्ड पॉइंट की तरफ चलते हैं। It placed a heavy duty on export of Indian handicraft. अब थर्ड पॉइंट में क्या है, लेकिन अगर आप इंडिया जो इंडिया में प्रोडक्ट बनाए हैंडीक्राफ्ट से उसको बाहर एक्सपोर्ट कर रहे हो तो आपको बहुत ज़्यादा क्या पे करनी पड़ेगी, टैरिफ्स पे करने पड़ेंगे। और ये क्या था, टैरिफ पॉलिसी में भेदभाव था। और इसका रिजल्ट क्या रहा, जो इंडिया की हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज थी उन्होंने डोमेस्टिक मार्केट भी और इंटरनेशनल मार्केट आपको सबको पता होगा अगर आपने इलेवंथ की बिजनेस ध्यान से पढ़ी है, इंटरनेशनल मार्केट मतलब जो इंडिया से बाहर की मार्केट है, उसको भी क्या करना शुरू कर दिया, खोना शुरू कर दिया। और सबसे पहला पॉइंट बना किसका, हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज के डीके होने का। तो जो दूसरा रीज़न था हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट्स के डीके होने का वो था competition from machine made product, कि किससे जो इंडिया के हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट्स थे उनको किससे कम्पीट करना पड़ रहा था, मशीन मेड प्रोडक्ट से। तो एक बार ये रीड करते हैं क्या लिखा हुआ है। The British machine made products for low priced superior in quality as compare to Indian handicrafts as they give competition to handicraft products. तो जो ब्रिटिशर्स के मशीन मेड प्रोडक्ट थे वो प्राइस में कैसे थे, लो थे, और क्वालिटी में कैसे थे, सुपीरियर मतलब अच्छे। अगर किससे कंपेयर करते हैं, इंडियन के हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट से, और वो किसको कंपटीशन दे पा रहे थे, इंडिया के हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट्स को। और इसका रिजल्ट क्या रहा, in India the competition to the firm craftsman led to shut down their firms forever. और वो जो हमारे इंडिया की जो फर्म्स थी जो हैंडमेड प्रोडक्ट्स बना रही थी वो बिल्कुल भी सर्वाइव नहीं कर पाई, उन्हें लॉसेज आए और उन्हें अपनी फर्म्स को बंद करना पड़ा। और ये एक मेन रीज़न था हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज़ का इंडिया में डिके होने। चलिए इसको एक बार एग्जांपल के थ्रू और समझ लेते हैं। मान लीजिए एक कार के साथ एक भागते हुए इंसान, जैसे कि आप देख सकते हैं कार में है हमारे सलमान खान और भागते हुए इंसान है विवेक ओबराय। तो आप खुद ही सोच सकते हैं कार एक मशीन है और एक भागते हुए इंसान एक मैन है, ठीक है। तो क्या कोई इंसान मशीन से जीत सकता है? नहीं जीत सकता ना। तो इसी तरीके से हमारे जो हैंडीक्राफ्ट्स प्रोडक्ट्स थे वो भी किसके सामने नहीं सर्वाइव कर पाए, मशीन मेड प्रोडक्ट्स के सामने। और अगर कोई है जो कह रहा है नहीं मैं जीत सकता हूँ, तो मैं उसको कहूँगा कि भाई इस टाइम सलमान भाई के साथ आप अगर रेस ना ही लगाएं तो अच्छा रहेगा, क्योंकि आपको ये पता है कि क्या हो सकता है। तो चलिए इससे पहले कि सलमान भाई मुझे हॉस्पिटल में एडमिट करें, हम भी चलते हैं अपने अगले पॉइंट की तरफ। तो नेक्स्ट पॉइंट आता है न्यू पैटर्न ऑफ डिमांड। तो इस पॉइंट में यही एक्सप्लेन कर रखा है कि ब्रिटिशर्स के आने से जो लोगों की डिमांड थी उसमें भी कुछ चेंजेस हुए थे। तो एक बार देखते हैं क्या लिखा हुआ है। Due to impact of British culture, a new class emerged in India which was keen to adopt Western lifestyle and the pattern of demand was change in favor of British products. तो इस पॉइंट में ये एक्सप्लेन कर रखा है कि ब्रिटिशर्स के आने से एक नई कल्चर आई इंडिया में और उन्होंने किसको अडॉप्ट किया, वेस्टर्न लाइफ स्टाइल को। और जो ये जो चेंज आया था वो किसके फेवर में आया था, ब्रिटिश प्रोडक्ट्स का फेवर में। तो यही एक मेन रीज़न था जिस वजह से इंडिया की हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज़ की सेल में डिक्लाइन हुआ और उन्हें अपनी फर्म्स बंद करनी पड़ी। और ये भी एक मेन रीज़न बना इंडियन हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज़ का डिके होने का। तो जैसे कि आप मेरे राइट हैंड साइड देख भी पा रहे होंगे, कुछ पहले इस तरीके की क्लोथ्स चला करते थे, लेकिन जो नया चेंज है आप मेरे लेफ्ट हैंड साइड में देख सकते हैं कुछ इस तरीके के क्लोथ चलने लगे। इसी को हमने क्या बोला, western life style. Sorry sorry माफ़ कीजिएगा। तो चलिए इससे पहले कि मेरे ऊपर केस करें, हम चलते हैं अपने अगले पॉइंट की तरफ। अगला पॉइंट आता है introduction of railways in India. अब अगर आपने नाइन्थ की हिस्ट्री को ढंग से पढ़ा है तो आपको पता होगा कि रेलवेज लाने वाला इंडिया में कौन थे, ब्रिटिशर्स। तो अब आप सोच रहे होंगे कि इतना अच्छा काम ब्रिटिशर्स ने कैसे कर दिया। तो नहीं, ब्रिटिशर्स ने इसके पीछे भी इनका अपना मोटिव था। वो मोटिव क्या था कि ब्रिटिश गुड्स को इंडिया की मार्केट तक कोने कोने तक पहुंचाना, और वो किसकी मदद से कर सकते थे? रेलवेज़ की मदद से। इसलिए ब्रिटिशर्स ने इंडिया में क्या लेके आए? रेलवेज़ लेके आए। तो चलिए एक बार पॉइंट पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है। Constantly the size of market for low cost British started increasing and size of market for the high cost Indian products start shrinking. तो इस पॉइंट में यही एक्सप्लेन कर रखा है कि लगातार जो ब्रिटिश गुड्स की मार्केट थी, जिनके प्राइसेस चीप थे, उनके मार्केट्स इंडिया में बढ़ने लगी, और जो साइज़ ऑफ मार्केट था किसका, किसका? हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट्स का, जिनके रेट्स आए थे, उनकी मार्केट इंडिया में गिरने लगी। और इसका रिजल्ट क्या रहा? Indian handicraft industries started decaying. India की हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज खराब होने लगी। आखिरी पॉइंट की तरफ चलते हैं, डिसअपीयरेंस ऑफ प्रिंसली कोर्ट्स। एक मिनट, सॉरी शायद मेरे को सुनाई दिया नहीं, नहीं नहीं। तो पहले एक बार ज़रा पॉइंट रीड करते हैं। Before the British rule, Nawabs, Rajas, princes, emperors rule different parts of the country. They were a regular customer of handicrafts. The beginning of British rule implied the end of princely courts. तो इस पॉइंट में यही एक्सप्लेन कर रखा है कि ब्रिटिश रूल के आने से पहले इंडिया में नवाब्स, राजास, राजकुमार या एम्परर्स रूल, यही सब कुछ चला करता था different parts of the country. और ये रेगुलर कस्टमर थे किसके? हैंडीक्राफ्ट आइटम्स को बाय करने के। ऐसा इसलिए था क्योंकि इन्हें नायाब चीज़ें पसंद थी जो हर किसी के पास ना मिले। जैसे कि आप देख भी सकते हैं कि राजाओं ने किस तरीके से पगड़ी पहन रखी है। और लेकिन क्या हुआ, जैसे जैसे ब्रिटिशर्स इंडिया में आए और उन्होंने अपना साम्राज्य बढ़ाया, तो इनका जो साम्राज्य था, जो इनका प्रिंसली कोर्ट्स थी, वो धीरे धीरे करके क्या होने लगी, ख़त्म होने लगी। और जब राजा ख़त्म हुए तो किसकी सेल गिर गई? हैंडीक्राफ्ट आइटम्स की सेल गिर गई। और ये भी एक मेन रीज़न माना जाता है हैंडीक्राफ्ट आइटम्स के डिके होने का। तो रिजल्ट ये लिखा हुआ है, demand for handicrafts was declined as they started decaying. ओए, ये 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 क्या है? इसी के साथ इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। हमने Industrial sector पूरा समझ लिया है। अगली वीडियो में हम डेमोग्राफिक प्रोफाइल के बारे में बात करेंगे कि इंडिपेंडेंस के बाद टाइम पे डेमोग्राफिक प्रोफाइल कैसी थी। हाँ, हाँ।